बात करिंग उत्रकाशी के यहां पर मुस्लादार बारिष की वज़़से जण जीवन प्रभावित ओक्या है बशाती नालों को पार करता हुआ युका ऐसा ही वीडियो सामने आया है जिस पे कुछ बच्चो को सिक्षक बशाती नाली को पार कराते दिख रहे हैं बारिश के बाद बरसाती डाला उपान पर है और ऐसे भी कुछ सिक्षक इन बच्चों को नाला पार करा रहे हैं ये बच्चे मंजगाओं इंटर कॉलेज में पढ़ाए करते हैं तो तस्वीरे आप देखिए बढ़कोट के तस्वीरे हैं किस तरीके से जो सिक्षक है बच्चों को ये नाला पार कराते हुए नजर आ रहे हैं और बारिश की वज़े से नदी नाले उपान पर हैं वहीं बिल्कुल आईशी आगे बढ़ेंगे जोशी मटकी भी अगर आप बात कर लेते हैं तो SDRF ने कई लोगों की जान पचाई है यहां लोग खच्रा नाले में फस कहते हैं और तभी SDRF के जवानों ने मौके पहन पर पहुँचके लोगों को रेस्क्यू किया और एक घंटी की मशरकत के बाद सभी को सुरक्षित निकाला गया है कुल 50 लोग इस नाले में फस गयते हैं और तस्वीरे भी आपके सामने हैं किस तरीके से जो नदी नाले हैं उपान पर हैं बारिश की वज़े थे और यह तस्वीरे आप देखिए 50 लोग नाले के उस पा पहाड़ों से लगातार गिर रहे मलवे से लोगों की जान पर बन गई है और दीर राथ बड़ी बड़ी पत्थर एक मकान पर गिर गए जिससे वो जमी तोट रहे हैं जोशिमट में 50 परिवार दहशत के साई में जिन्दगी गुजार रहे हैं गाउं के कुछ उपर पहाड़ी में भूस खलन हो रहा है जमीन धंसने से ग्रामिलू में दहशत है इस तस्वीर को देखी नीचे पूरा गाउं बसा हुआ है उससे कुछ उपर पहाड़ी में भूस खलन हो रहा है इस जगह पर एक बड़ा गठा बन गया है रामिलू का अशंका है कि अगर यहां से जमीन खिसकी तो सीधे इनके घरों के उपर मलबा अकर गिरेगा यह घटना पिछले 15 दिनों से चारी जिससे गाउं में तहशत का माहौल भूस खलन से के लाणा तोक की 15 परिवार सहीत पाखी गाउं के 50 परिवारों को खत्रा पैदा हो गया है ग्रामीन मांग कर रहे हैं कि इस जगह का वग्यानिक सर्विक्षन होना चाहिए ताकि यह पता चल सके कि आखिरकार जमीन के नीचे किस तरह की हरकत हो रहे है एबीपी गंगा के लिए जोशिमट से ग्रणजीत रावत की रिपोर्ट आगे बढ़ेंगे और देखें किस तरीके से मौसम की जानकारी थी यह हमने आपके सामने रखी पूरे प्रदेश की आप बात करें तो पहाडों की इस वक्त की परिशानी है बारिश और ये बारिश भी आफट की बारिश बन करके तूटी है क्योंकि पहाडों से जो लगात मलबा गिर रहा है उसे लोगों की जिन्दगी परिशानी मेह देर रात बड़े बड़े पत्थर एक मकान पर गिरे और वो जमी दोस हो गया यह तस्वीरे आई है रपोर्ट देखें भुसकलन की ये भयानक तस्वीरे सामने आई हैं पितोरा गड़ के धारचूला से वहां के मली बाजार में पहाड से एक बड़ा पत्थर एक तीन मंजिरे मकान पर आगिरा जिसकी वज़े से पूरा घर जमी दोस हो गया गनिमत रही की मकान पहले ही खाली करा लिया गया था जिसकी वज़े से लोगों की जान बच गई लेकिन जैसे ही पत्थर तीन मंजली इमारत पर गिरा वहां अफरा तफरी बच गई लोग जान बचाने के लिए इधर उधर भागने लगे इस दोरान कई लोग अपनी दुकानों का शेटर भी बंद करते देखे गए प्रशासन ने एहतियातन मली बाजार को खाली करवा लिया है ब्यूरो रिपोर्ट एबी पी गंगा फूलों की घाटी अलग अलग प्रजाती के इन रंग बिरंगे फूलों की सुगन से महक रही है फूलों की घाटी में इन दिनों तीन सो से जादा प्रजाती के फूल अपनी रंगत बिखे रहे हैं इन फूलों के खुबसूरती प्रेटकों को मंत्रमुग्द कर रही है। बगर इस बार छे साल बाद एक खास फूल घाटी में खिला है। हल्दिया का फूल सेलानियों को अकरशित कर रहा है। और टाइम भी वह वैली में होता है लेकिन वह कम होता है। फूलों के घाटी देखने के लिए देशी विदेशी सहलानी आ रहे है। फूलों की घाटी की रंगत इन परेटकों को अपनी तरफ खींच रहे है। ABP गंगा के लिए जो शिमट से रणजीत रावत की रिपोर्ट। ABP गंगा खबर आपकी जवाआपकी ABP ABP ABP